मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल है भाई लोग। मैं आपका दोस्त आपका भाई sujit kumar अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो एक फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग jssc परीक्षा में नागपुरी भाषा और साहित्य से नागपुरी व्याकरण के 22वें टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं, जो कि है क्रिया विशेषण। ठीक है, क्रिया विशेषण एक साइड हिंदी में लिखा गया है, हिंदी का क्रिया विशेषण ऐसे लिखा जाता है और नागपुरी का क्रिया विशेषण ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, चूंकि आदत है हिंदी लिखने का तो नागपुरी में थोड़ा सा गलत हो चुका है, तो आप इसे कृपया देखकर अच्छे से सुधार लें। ये वीडियो नागपुरी भाषा और साहित्य का तीस-, अ, 10वां नंबर का वीडियो होगा। आज तक हम लोगों ने 21 वीडियो 21 टॉपिक पर सॉल्व कर लिए हैं। आज ये 22वां टॉपिक रहेगा और 10वें नंबर का वीडियो रहेगा। ठीक है, जैसा कि jssc के नियमावली में बताया गया है कि अब हमें जो लैंग्वेज पेपर होगा Paper 2, उसमें क्षेत्रीय जनजाति भाषा को चुनना होगा। तो इस कड़ी में हम लोग नागपुरी भाषा चुने थे और उस पर हम लोगों ने आज तक 21 टॉपिक को क्लियर कर चुके हैं। आज उसका 22वां टॉपिक है जो कि है क्रिया विशेषण। तो चलिए आज क्रिया विशेषण के बारे में डिस्कस कर लेते हैं और उसके साथ साथ आज हम लोग लिंग के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए क्रिया विशेषण के साथ आरंभ करते हैं। तो क्रिया विशेषण ऐसा शब्द जे क्रिया कर विशेषता बताए उके क्रिया विशेषण कहना। ठीक है, मतलब ऐसा शब्द जो क्रिया का विशेषता बताता है उसे क्रिया विशेषण बोला जाता है। जैसन तोय हिया आओ, रुक रुक के चल, ममता हेठे गिरलक। ठीक है, तो यहाँ पास गया है जो आओ यहाँ क्रिया है, चल यहाँ क्रिया है और गिरलक यहाँ पास क्रिया है। तो इससे जस्ट पहले जो आ रहा है जो इसका विशेषता बता रहा है, यानी कि हिया आओ। ठीक है, डायरेक्ट रहता है कि तोय आओ। ठीक है, मतलब कहाँ आना है वो नहीं पता है, लेकिन यहाँ है कि तोय हिया आओ, मतलब उसका विशेषता बताया गया है कि कहाँ आना है, तो हिया आना है। तो हिया क्या है, ये क्रिया विशेषण है। उसी प्रकार की रुइक रुइक के चल। ठीक है, यहाँ पास रहता है कि चल ना, तो ये क्या है कि क्रिया की विशेषता नहीं बता रहा है, लेकिन यहाँ है कि रुइक रुक के चल, यानी कि रुक रुक के चलना है, तो रुक रुक के चल क्या है, क्रिया विशेषण है। उसी प्रकार आगे है कि ममता हेठे गिरलक। ठीक है, रहता कि ममता गिरलक। ठीक है, तो ममता गिर गई। अब देखिए ममता हेठे गिरलक, तो इसका विशेषता क्या है कि ममता गिरी, वो भी कहाँ, नीचे। ठीक है, हेठे का मतलब होता है नीचे। तो उसी प्रकार यहाँ पर जो शब्द इसमें क्रिया से आगे जो शब्द आ रहे हैं ये क्या है, क्रिया विशेषण है। ठीक है, अब आगे है कि क्रिया विशेषण कर चार ठो भेद होएला। क्रिया विशेषण के कितना भेद होता है, तो नागपुरी में चार ठो भेद होएला। पहला है ठाव वाचक क्रिया विशेषण, दूसरा है कालवाचक क्रिया विशेषण, तीसरा है रीतिवाचक क्रिया विशेषण, चौथा है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। ठीक है, तो चलिए हम लोग एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला है इसमें कि ठाववाचक क्रिया विशेषण। तो सबसे पहले हम लोग ठाववाचक क्रिया विशेषण को डिस्कस कर लेंगे।
तो देखिए, हिया, हुआ, कहाँ, जहाँ, तहाँ, हिने, हुने, कने, जने, तने, हेठे, बाहरे, भीतरे, आगे, पाछे, नजीक, दूर, सोब ठन शब्द आदि ठाववाचक क्रिया विशेषण शब्द हेकैं। यदि वाक्य में इस प्रकार के वर्ड जो दिए गए हैं जो कि क्रिया से जस्ट पहले आ रहे हैं, तो इन शब्द को बोलेंगे कि नागपुरी में ठाववाचक क्रिया विशेषण के शब्द हैं। ठीक है, हिया का मीनिंग हो गया यहाँ, हुआ का मीनिंग हो गया वहाँ, कहाँ और जहाँ ये तो सेम है, तहाँ मतलब हो गया वहाँ, हीने मने यहीं, हुने मने उने मतलब उधर, कने मतलब कि किधर, जाने मने जहाँ मने तहाँ, तने मतलब तहाँ, हेठे मतलब नीचे, बाहरे मतलब बाहर, भीतर मने अंदर, आगे मतलब आगे और पाछे मतलब पीछे, नजीक मतलब नज़दीक, दूर मतलब दूर। और ये जितना शब्द था ये क्या था, तो ठाववाचक क्रिया विशेषण का शब्द था। तो यदि क्वेश्चन में दिया गया हो कि राम जने गइल बा, सीता ओने गइल बा, तो जो जने बा वो क्या है, तो जने वहां पर ठाववाचक विशेषण का शब्द है। चाहे रहता कि देखिए यहाँ पास ऊपर जैसे था कि ममता हेठे गिरलक, तो हेठे क्या है, तो हेठे क्रिया विशेषण है। ठीक है, उसी प्रकार है कि राम कहाँ गए, तो राम जो है कहाँ जो है वो क्या है, क्रिया विशेषण है, जो कि जस्ट पहले आ रहा है क्रिया के पहले। ठीक है, दूसरा है कि कालवाचक क्रिया विशेषण। ठीक है, तो कालवाचक क्रिया विशेषण में होता है आइज, काइल, परसु, कखन, तब, जब, एखन, अब, जखन, तखन, कखन, पल भर, घड़ी घड़ी, रोज दिना, फिन, पहिले, आगू पाछू, पाछे, बीतल आदि शब्द कालवाचक विशेषण हेकैं। जैसे कि आइज मतलब आज, काइल मतलब आने वाला कल, आ, परसों मतलब सॉरी काल मतलब कल और परसों मतलब आने वाला कल, कखन मने कब, तब, जब, एखन मतलब अभी, अब, जखन मतलब उस समय और तखन मतलब उसी समय, कखन मतलब कब, पल भर मतलब थोड़ा सा देर के लिए। ठीक है, घड़ी घड़ी मतलब बार बार, रोज दिना मतलब प्रतिदिन, फिन मने एक बार फिर से, पहले मतलब पहले और आगू पाछू मने आगे पीछे और पाछे मतलब पीछे, बीतल मने बीता हुआ समय आदि शब्द जो क्या है ये सब कालवाचक क्रिया विशेषण के एग्जाम्पल है। ठीक है, तीसरा में आ जाता है कि रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ठीक है, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण में होता है कि अचका, धीरे धीरे, रसे रसे, बेस, जरूर, साइत, झूठ, जोर से आदि शब्द रीतिवाचक क्रिया विशेषण है कहे। मतलब अचका मतलब अचानक, धीरे धीरे माने धीरे धीरे, रसे रसे मतलब होता है ये भी धीरे धीरे, बेस मतलब अच्छा, जरूर मतलब ये भी जरूर, साइत मतलब यहाँ साइत, झूठ मतलब झूठ हो गया, जोर से मतलब जोर से आदि जितने भी शब्द हैं क्या सब रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। मतलब यहाँ पर रहेगा कि राम जोर से बोलक, तो जोर से क्या है, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण का एग्जाम्पल है। सीता धीरे धीरे चलेला, तो यहाँ धीरे धीरे क्या है, तो ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। चौथा है कि परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण ओकरा कहेला कि कटिक, ढेर, कोनो ज़्यादा, इतना, उतना, बिल्कुल ज़्यादा आदि शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है कहें। जैसे कि ढेर मतलब ढेरे मतलब ज़्यादा, कोनो, कोनो ज़्यादा मतलब कितना ज़्यादा पता नहीं है, इतना मतलब इतना, उतना मतलब उतना, बिल्कुल ज़्यादा मतलब ढेरे ज़्यादा आदि शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहता है। ठीक है, तो अब हम लोग इस वीडियो में लिंग के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे। तो नागपुरी में लिंग के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो लिंग किसको कहा जाता है नागपुरी में कि चिन्हा, निशान चाहे पहचान। ठीक है, जेकर से कोनो शब्द कर जनाना या मर्दाना जाइत कर बोध होवे उके ही लिंग कहना। मतलब कि जिस शब्द से स्त्रीलिंग या पुल्लिंग मतलब स्त्री या पुरुष होने का पता चले उसको बोलेंगे कि लिंग कहा जाता है। जैसन जनी, मर्द, छोड़ा, छोड़ी। ठीक है, जनी मतलब होता है स्त्री, मर्द मतलब पुरुष, छोड़ा मतलब होता है लड़का, छोड़ी मतलब होता है लड़की। ठीक है, तो ये सब क्या है, लिंग इसी को बोला जाता है। तो जनी हो गया है यहाँ पास स्त्रीलिंग और मर्द जो हो गया ये पुल्लिंग हो गया। उसी प्रकार छोड़ा यहाँ पर पुल्लिंग हो गया, छोड़ी हो गया स्त्रीलिंग। ठीक है, आगे है कि नागपुरी भाषा में लिंग और वचन कर मुताबिक क्रिया कर रूप न बदलेला। तो एकर एग्जाम्पल देख ला कि जैसन आयो आवत है, बाबा आवत है। तो देखिए यहाँ पास क्रिया जो आवत है है वो दोनों में सेम है, क्योंकि माँ जो है स्त्रीलिंग है और बाबा जो है पुल्लिंग है, लेकिन यहाँ पास क्रिया जो है आवत है आवत है सेम रहता है। ठीक है, तो इसको बोलेंगे कि स्त्रीलिंग या पुल्लिंग कुछ भी रहे तो दोनों में क्रिया समान रहता है नागपुरी में। ठीक है, यानी कि नागपुरी भाषा और साहित्य के ग्रामर में यहाँ पास यदि सब्जेक्ट में यदि स्त्रीलिंग रहे या पुल्लिंग रहे तो वहाँ पर जो क्रिया लग चुका है वो सेम रहेगा। जैसे आयो आवत है और आबा आवत है, मतलब माए आवत है और बाबा आवत है। लेकिन अगर हिंदी में रहता तो यहाँ पास हो जाता कि लड़की आ रही है और लड़का आ रहा है, तो चेंज हो जाता क्रिया में। ठीक है, उसी प्रकार आगे है कि नागपुरी भाषा में हिंदीय तैर दूर ठो लिंग होवेला, मतलब हिंदी में जैसे दो लिंग होते हैं उसी प्रकार जो नागपुरी में है उसी प्रकार दुई ठो लिंग होवेला। मुद्दा मतलब बात यह है कि कुछ शब्द उभयलिंग होवेला, ओकरा में से कुछ शब्द का होला उभयलिंग होवेला, बेजान चीज मन बेलिंग कर होवेला, मतलब बेजान चीज का लिंग नहीं होता है। ठीक है, तो पहला लिंग है स्त्रीलिंग, दूसरा लिंग है पुल्लिंग। तो चलिए हम लोग नागपुरी में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो पहला है छोड़ा, तो इसका हो जाएगा पुल्लिंग छोड़ी। ठीक है, सॉरी आगे इधर दोस्तों, इधर पुल्लिंग लिखा जाएगा और उधर स्त्रीलिंग लिखा जाएगा। ठीक है, स्त्रीलिंग। तो इसमें देखिए इधर है पुल्लिंग में मर्द, एने है जनी। महतो तो महतवाइन, जोल्हा तो जोल्हिन, नेता तो नेताइन, सोनार तो सुनारिन। ठीक है, उसी प्रकार दोस्तों कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनमें वाइन लगा करके स्त्रीलिंग बनाया जाता है, जैसे कि साधु तो सधुआइन, गुरु तो गुरुआइन, बाबू तो बबुआइन, महतो तो महतवाइन, पठवा तो पठवाइन, नौवा तो नवाइन। उसी प्रकार कुछ और शब्द हैं जो कि उसमें पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के लिए इन जोड़ा जाता है, जैसे कि तेली तो तेलिन, बावरी तो बावरिन, बाघ तो बाघिन, कोयरी तो कोयरिन, साथी तो साथिन, सुड़ी तो सुड़िन, सोनार तो सुनारिन, बढ़ी तो बढ़िन। अब हम लोग आगे इसी प्रकार कुछ और शब्द देख लेते हैं। तो कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनमें पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के लिए ई शब्द लगाया जाता है, जैसे बड़का बड़की, मुर्गा मुर्गी, काका काकी, आजा आजी, जेठा जेठी, जोड़ा जोड़ी। ठीक है, उसी प्रकार कुछ और शब्द हैं इसका ही, काड़ा काड़ी, बामहन बामहनी, पोठा पोठी, छोड़ा छोड़ी, घोड़ा घोड़ी, कोका कोकी। उसी प्रकार कुछ और शब्द हैं जिनको पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के लिए आइन लगाया जाता है, जैसे कि सेठ तो सेठाइन, माझी तो मझियाइन, केवट तो केवटवाइन, सहुआ तो सहुआइन, बनिया तो बनियाइन, बेदिया तो बेदियाइन, गुरु तो गुरुआइन, मुंडा तो मुंडवाइन। उसी प्रकार कुछ अनेक शब्द हैं जिनका शब्द में कुछ जोड़ा नहीं जाता है, जैसे का तैसे ऐसे वैसे जोड़ करके स्त्रीलिंग बनाया जाता है, जैसे नाती तो नातिन, नूनू तो नूनी, लेरू तो बाछी, काड़ा तो काड़ी, मर्द तो जनी, सूप तो सुपली, खांची तो खैंचली। ठीक है, उसी प्रकार टांगा तो टेंगला, थारा तो थारी, लोटा तो लोटनी, पाठा तो पाठी, डूबा तो डूबी, दोना तो टुपली, बकरा तो छगरी। उसी प्रकार कुछ जो शब्द होते हैं वो नागपुरी के व्याकरण में उभयलिंग होते हैं, जैसे कि उभयलिंग जेकर से जनाना और मर्दाना जाइत कर मेसा बोध होएला ओकरे शब्द को उभयलिंग कहल जाएला, जैसन आदमी, छुआ, कुकुर और छगरी मन। ठीक है, मेसा मतलब कि साथ में, मतलब महिला पुरुष साथ में बोध होता है उसको उभयलिंग बोला जाता है, जैसे आदमी, छुआ या कुकुर या छगरी मन। ठीक है, आगे है बेलिंग। तो बेलिंग ओकरा कहल जाला बेजान चीज ले नागपुरी में लिंग नहीं धरल जाला, मतलब जिसमें जान नहीं है उस वस्तु का लिंग नागपुरी में नहीं धरल जाता है, जैसन हर फार, कादो, धान, चाउर।
ठीक है, कुछ और शब्द हैं जिनके क्या होते हैं, पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाए गए हैं नागपुरी में, जैसे गोरका गोरकी, मोटका मोटकी, छोटका छोटकी, बड़का बड़की। उसी प्रकार बाघ बाघिन, डोम डोमिन, तेली तेलिन और जोगी जोगिन, घोड़ा घोड़ी, मामा मामी, चाचा चाची, बड़ा बड़ी, भगत भगताइन, घासी घासिन, मालिक तो मालकिन। ठीक है, अब तक हम लोग नागपुरी भाषा और साहित्य में 22 टॉपिक को कर, कवर कर लिए हैं। अगले वीडियो में 23वें टॉपिक को कवर करेंगे। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। और jssc के किसी भी एग्जाम के लिए कोई भी सब्जेक्ट का यदि आपका वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में एक बार ज़रूर जाएं, वहां पर सभी वीडियो उपलब्ध हैं, जैसे झारखंड सामान्य ज्ञान, jssc से रिलेटेड गणित, jssc से रिलेटेड साइंस, हिस्ट्री, जियोग्राफी और नागपुरी भाषा और साहित्य तथा hindi grammer तथा अन्य विषय का वीडियो वहाँ पास उपलब्ध है। तब तक के लिए धन्यवाद।